Hi students, welcome to our channel. I am Nidhi Arora और आज के इस सेशन में हम लोग जानेंगे कि DSSSB exam के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है उसको स्टेप बाय स्टेप कैसे फिल करना है, कहाँ कहाँ स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है, तो वो सारी चीज़ें हम टीचिंग पोस्ट यानी कि एनटीटी और पीजीटी के लिए फिल करना जानेंगे। आप नॉन टीचिंग पोस्ट्स के लिए भी ऐसे ही फिल कर सकते हैं। सारे लर्नर्स से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो अंत तक जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को लाइक और शेयर करें ताकि किसी भी स्टूडेंट को किसी भी प्रकार की परेशानी ना आए। चलिए स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आपको ये जो लॉगिन का पोर्टल है वो मिलेगा कहाँ से। जब आप गूगल पे DSSSB डालोगे तो ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट खोलने के बाद में आपके पास में यहाँ तो नोटिफिकेशन है, but as you scroll down तो यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन आ जाएगा अप्लाई ऑनलाइन का। यहाँ देखिए, सबसे पहले तो वैकेंसी जो एडवर्टाइज की गई है वो, और यहाँ अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन आ जाएगा। आप इस डिस्क्लेमर को ओके कर दीजिए। जब आप यहाँ पे इस ऑप्शन को खोलेंगे तो कुछ ऐसा ऑप्शन आपको खुल करके आएगा, मैं दिखा देती हूँ। ऐसी बार आपको खुल जाएगी, ओपन होते हुए नजर आएगी। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो, रजिस्टर कर लिया है तो साइन इन करने के लिए, और पासवर्ड भूल गए हैं तो उसके लिए भी ऑप्शन है। तो हम यहाँ पर सीधा न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए जाएंगे क्योंकि हम पहली बार रजिस्टर कर रहे हैं। तो आफ्टर we move here, यहाँ पे ऐसे कुछ बार आपका ओपन अप हो जाएगा। अब न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए ये जो OARS portal है ये ओपन हो गया है। इसके लिए कुछ डिस्क्लेमर्स दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस दी गई है। पहला तो जो एस्टरिस्क जिन डिटेल्स पे मार्क किया गया है वो फिल करना मैंडेटरी है। दूसरा, अगर अल्फा न्यूमेरिक डिजिट्स हैं, जैसे ए दिया हुआ है और वन टू थ्री दिया हुआ है टेंथ के रोल नंबर में, तो आप जो है ना ए को हटाकर सिर्फ जो न्यूमेरिक डिजिट्स हैं उन्हीं को ही फिल करेंगे। ठीक है, ये बात क्लियर है। तो यहाँ से आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। तीसरा जो है ना, आप रजिस्ट्रेशन के बाद मल्टीपल पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर में लॉगिन आईडी और अपना पासवर्ड ध्यान में रखिए। ठीक है, उसको कहीं सेव करके रख लो। आईडी प्रूफ जो है ना उसको क्रॉस चेक कर लेना, क्योंकि ई डॉसियर के टाइम पे उसको जो आपने फिल किया है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में वो क्रॉस चेक किया जाएगा। और आईडी प्रूफ आपकी वैलिड होनी चाहिए। जो भी आप इनफैक्ट फॉर्म फिलिंग करोगे फाइनल सबमिशन के बाद आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते हो, सो केयरफुली फिल करना। स्टार्ट करते हैं नेम ऑफ the applicant पे। For example if my name is Nidhi Arora, तो मैं ऐसे लिख लूंगी इसको, निधि अरोरा। ठीक है, कैप्स लॉक ऑन करके, कोई प्रीफिक्स नहीं यूज करना है आपने। री एंटर करना है नाम को। डेट ऑफ बर्थ आपका डे, मंथ और ईयर इसी फॉर्मेट में लिखी जाएगी, उसको री एंटर करना। रोल नंबर क्लास टेंथ का आप लोग, यानी कि मार्कशीट आपको टेंथ की लगेगी, उसका रोल नंबर निकालो, री एंटर करना। पासिंग ईयर, टेंथ आपने कौन से ईयर में पास किया था वो री एंटर करना। जेंडर लिखना है आपने, री एंटर करना है जेंडर, ठीक है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर।
नेशनैलिटी इंडियन, उसके बाद फादर्स नेम एक बार लिखोगे बिना प्रीफिक्स के री एंटर करना, मदर्स नेम री एंटर करना। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पोर्टल पे। मदर्स नेम के बाद में स्पाउस नेम अगर है तो लिखिए, ठीक है, अनमैरिड है तो कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे एस्टरिस्क नहीं लिखा लगाया गया है। उसके बाद यहाँ पे ये दो कॉलम आप छोड़ सकते हैं या लिख भी सकते हैं। मोबाइल नंबर आपका जो है ना ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होना चाहिए, ज़ीरो से अगर कोई भी डिजिट स्टार्ट होएगी तो उसको इनवैलिड माना जाएगा, मतलब उसको काउंट ही नहीं करेंगे। तो और नाइन वन से भी स्टार्ट मत करना, जो भी आपका टेन डिजिट्स का मोबाइल नंबर है वो फिल करना है आपने, ठीक है। आ, उसके बाद री एंटर करना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी लिखनी है, फिर ईमेल करनी है, री एंटर करनी है ईमेल आईडी। अब आ जाएगा आपका ओटीपी, दो ओटीपी आएंगे, एक मोबाइल नंबर पे एक ईमेल आईडी पे आएगा। दो ओटीपी सेंड होएंगे, आपको उसको एंटर करना है। उसके बाद जब आप एंटर कर लेंगे तो वेरीफाइड ऑप्शन आ जाएगा। अब आप रजिस्ट्रेशन के लिए प्रोसीड करेंगे। रजिस्ट्रेशन के लिए अब आपको क्या करना है, आधार नंबर आपका होना चाहिए। तो यहाँ पे नोट लिखा हुआ है, अगर आधार नंबर प्रोवाइड किया गया है तो कोई स्कैंड आईडी प्रूफ की ज़रूरत नहीं है अपलोड करने के लिए, ठीक है। तो आप जो है ना, अगर आप Aadhaar as an ID proof देना चाहते हैं तो येस नो पे कंसिडर कीजिए, येस का आंसर कीजिए, आधार नंबर री एंटर करना, ठीक है। नेम जो आपका आधार पे लिखा हुआ है उसको दो बार लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है ये क्रॉस चेक होगा, तो बहुत ही केयरफुली फिल करना ई डॉसियर के टाइम पे अगर आप शॉर्टलिस्ट हो गए हैं तो। अब आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, कोई भी पासवर्ड हो सकता है। वो पासवर्ड जो है ना ए से लेके जी तक एक अपर केस में हो, दूसरा लोअर केस, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बना सकते हो और कुछ सिंबल्स बना सकते हो, आपका पासवर्ड स्ट्रांग हो जाएगा। और मिनिमम एट डिजिटेड आपका पासवर्ड होना चाहिए, एट कैरेक्टर्स होने चाहिए मिनिमम। पासवर्ड को री एंटर करना है। अब आपने यहाँ अंडरटेकिंग देनी है, इसको टिक कर देना। अंडरटेकिंग में आप सर्टिफाई कर रहे हो जो भी आपने इन्फॉर्मेशन दी है वो ट्रू है, अगर नहीं हुई है तो आप उसके जिम्मेदार हो, अकाउंटेबल हो, ठीक है। और यहाँ पे भी बोला गया है कि ये आपका फाइनल है in respect of your candidature, वो आपका कैंसिल हो सकता है अगर आपकी इनवैलिड डिटेल्स हुई तो। बहुत ध्यान से फिल करना, ठीक है। अब आपको प्रिव्यू करना पड़ेगा, इसको प्रिव्यू लेना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आपने प्रिव्यू नहीं लिया लिया तो आप आगे स्टेप पे नहीं बढ़ सकते हो। यहाँ पे एक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। अब आप रजिस्ट्रेशन को सेव करेंगे अपने डिवाइस में, अपने सिस्टम में। सेव करने के बाद ही ये जो प्रोसीजर आगे बढ़ेगा। फिर से आप यहाँ पे टिक करेंगे कि आपने प्रिव्यू कर लिया है, वेरीफाई कर लिया है सारी डिटेल्स कि वो करेक्ट है और आप कोई भी चेंज क्लेम नहीं करना चाहेंगे फाइनल सबमिशन के बाद में, तो आप सबमिट पे जाएंगे। आपका अब रजिस्ट्रेशन हो चुका है, ठीक है। अगर आप नहीं करेंगे तो यहाँ आएगा कि आप अग्री कीजिए प्रीव्यू बॉक्स पे कि आपने वो सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर और registered email ID, mobile number दोनों पे भेज दिया जाएगा। अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड अब आपने याद कर लेना है, कहीं सेव कर लेना है सिस्टम में व्हाटसोएवर, ठीक है। आप अपने ओ इस अकाउंट को ऐसे ही एक्सेस कर पाएंगे। प्रोसीड पे जाना, अब फिर से ये ऑनलाइन पोर्टल आके खड़ा हो जाएगा। इस टाइम पे अब आपने न्यू रजिस्ट्रेशन पे नहीं, साइन इन पे जाना है। जब आप साइन इन पे जाएंगे तो यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, टेंथ का रोल नंबर, टेंथ का पासिंग ईयर और जो आपने पासवर्ड सेट किया हुआ है वो लॉगिन करना है। ये जो कैपिटा में दिया हुआ है विजुअल कोड, इसको टाइप करना है। It ensures कि आप ह्यूमन है, रोबोट नहीं है, और साइन इन कर लेना। साइन इन करने के बाद में अब यहाँ पे आपकी डिटेल सारी शुरू हो जाएंगी। यहाँ पे आपका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर शो होता है। मैं आपको कुछ ऑप्शंस के बारे में समझा देती हूँ, कुछ स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले तो आप न्यू एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करेंगे तो आपने पोस्ट पे जाना है। उसके बाद अपनी पर्सनल डिटेल्स को ऐड करोगे, फिर आपको अपनी फोटोग्राफ और जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने हैं। फिर उसके बाद अपना क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस ऐड करना है उस पोस्ट के मुताबिक। उसके बाद फाइनल सबमिशन पे जाओगे तो उसके साथ आपको पेमेंट भी करना है। लास्ट में आपका स्टेटस जो है वो आपको प्रिंट कर लेना है। यहाँ पे नीचे कुछ फॉर्म मतलब आ जाता है, ये आपका होम पेज है जो आपकी डिटेल्स देगा। प्रिंट एप्लीकेशन प्रिंट करने के लिए ई डॉसियर जब आप शॉर्टलिस्ट हो गए उस टाइम पे आंसर की चैलेंज करनी होगी एग्जाम के बाद, वहाँ पे इस इसी अकाउंट से करेंगे। फाइनल आंसर की आएगी यहीं पे आएगी, रिजल्ट यहीं पे दिखेगा। रजिस्ट्रेशन डिटेल्स अगर आपको अपडेट करनी है यहीं से ही करोगे। पासवर्ड चेंज करना यहीं से होगा और आपका अकाउंट भी लॉग आउट यहीं से होगा। ठीक है, चलिए अब कुछ डिटेल्स यहाँ पे फिल की हुई थी, जैसे ये वाली चीज़ है। ठीक है, यहाँ तक आपने फिल अपना कर दिया था सब कुछ। ठीक है, फिर या तो आप उसे मॉडिफाई करें, रजिस्ट्रेशन नंबर को नहीं करना है तो आप इस पे जाएं, अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन, और आपके पास में ये सारी पोस्ट्स आ जाएंगी। जब पोस्ट आएंगी तो यहाँ पे कुछ नॉन टीचिंग पोस्ट है, कुछ टीचिंग पोस्ट है। तो अभी मैं आपको यहाँ जो लास्ट वाला असिस्टेंट टीचर नर्सरी है उस पोस्ट के लिए दिखा रही हूँ, साथ में पीजीटी पोस्ट के लिए भी आपको दिखाऊंगी मैं। ठीक है, तो यहाँ पे जाएंगे, हर की एप्लीकेशन फॉर्म दी हुई है, अप्लाई करने की लास्ट डेट कब से शुरू हो रही है वो दिया हुआ है। जैसे एनटीटी जो असिस्टेंट टीचर के लिए वो कल से स्टार्ट हुआ है नौ से, तो उसके लिए अप्लाई now पे मैं जाऊंगी। सौ रुपये मेरी फ़ी है मल्टीपल डिपार्टमेंट्स के लिए, तीनों ही डिपार्टमेंट्स के लिए आप अप्लाई कर दीजिए, सौ ही आपकी फ़ीस रहेगी। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए जब आप अप्लाई now पे जाओगे तो यहाँ से अब आपकी जो डिटेल्स है वो शुरू होंगी। ठीक है, यहाँ से आपका स्टेप स्टार्ट होएगा। तो ये आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स हैं, कुछ आपको दी हुई हैं, कुछ आपने ऐड करनी है। स्पाउस नेम ऐड नहीं किया था तो यहाँ अनमैरिड आ गया था। अब यहाँ पे जाऊंगी मैं एड्रेस, एड्रेस में जो मेरा एड्रेस है प्रेजेंट एड्रेस वो पिन कोड के साथ, और अगर मेरा परमानेंट एड्रेस सेम है क्योंकि वहीं पे आपकी सारे नोटिस वगैरह आएंगे, सेम है तो इस पर टिक कीजिए, वरना अलग से ऐड कीजिए। ये चीज़ क्लियर है। अब अपनी कैटेगरी आपने चूज़ करनी है वाइजली, जिस भी कैटेगरी में आप फॉल करते हो। अगर अनरिजर्व कैटेगरी है तो ठीक है, और अगर नहीं है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने जो है सिलेक्ट किया, मैं आपको दिखा देती हूँ, ओबीसी कैटेगरी। अब ओबीसी कैटेगरी होगी तो ओबीसी कैटेगरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मांगेगा ये कि ओबीसी दिल्ली के हो या ओबीसी आउटसाइड दिल्ली के हो। अगर आप दिल्ली के बाहर के ओबीसी हो तो उस केस में आप एलिजिबल नहीं होगे, अनरिजर्व कैटेगरी में ही आओगे, यानी कि दिल्ली के लोग ही कैटेगरी में काउंट होंगे अगर आपका दिल्ली का डोमिसाइल है तो। अगर बाहर का है तो आप फिर काउंट नहीं होगे दिल्ली वाले, ठीक है, तो फिर आप अनरिजर्व कैटेगरी जनरल में ही काउंट होगे। आपका अगर ओबीसी दिल्ली के हो तो आपका फिर सर्टिफिकेट नंबर लगेगा, ठीक है, और ये आपका दिल्ली दिल्ली आना चाहिए, दिल्ली ये नहीं आएगा तो फिर आप आगे प्रोसीड नहीं कर पाओगे। इशूइंग डेट आनी चाहिए आपकी, सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी आनी चाहिए, ये सारी डिटेल्स आप फिल करेंगे किसी भी कैटेगरी के लिए, ठीक है ये बात। अच्छा, अब यहाँ पे मैं जाती हूँ, एक चीज़ नीचे आ जाता है सब कैटेगरी। सब कैटेगरी में आपके पास में कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं कि आपका कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय सेम डिपार्टमेंट के हो, क्या आप डिपार्टमेंट कैंडिडेट हो थ्री इयर्स कॉन्टिन्यूस सर्विस के साथ, क्या गवर्नमेंट सर्वेंट हो मिनिमम थ्री इयर्स के सर्विस में, या आप एक्स सर्विस मैन हो। इन सब में तो आप क्लिक करोगे तो कुछ नहीं मांगेगा, जो है वो फिल कर देना अगर है तो, ये जो है ऑप्शनल है। और अगर आप एक्स सर्विस मैन में आते हो तो यहाँ पे आपसे डेट पूछी गई है कब से कब तक हो एक्स सर्विस पीरियड में आप, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा डिफरेंटली एबल्ड के लिए भी, ठीक है, या तो मतलब आप एक सर्विस मैन में रहे हो ऑलरेडी सिविल जॉब में, गेस्ट या कॉन्ट्रैक्ट टीचर रहे हो तो भी आप फिल कर सकते हो। अगर आप डिफरेंटली एबल्ड हैं तो उसके लिए भी आपको पूरी डिटेल देनी पड़ेगी, कौन सी कैटेगरी में आते हो, acid attack victim, cerebral palsy, ठीक है, dwarfism, hearing, leprosy, cured person, mental illness, multiple disability, ortho, SLD, visual, जो भी है उसका certificate number, issuing authority, issuing date और डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट भी आप अपलोड करेंगे। उसके बाद उसका प्रीव्यू भी लेंगे, ठीक है। और अगर इन्हीं किसी भी कैटेगरी में मत नहीं आते हो तो फिल मत करो। डी बार अगर आप किसी बोर्ड से या किसी एजेंसी से हुए हो तो येस और नो उसको भी लगाना है। फिर आ जाता है आपका डिक्लेरेशन कि आपने जो भी डिटेल्स दी है वो आप सही फिल कर रहे हो, नहीं कर रहे हो तो टर्मिनेट हो सकते हो। ये आप पूरा ऑटोमेटिकली सब कुछ जो है अपनी डिटेल को फिल करेंगे, ठीक है। ये अपना डिस्क्लेमर देंगे आप, इसको कट कर देते हैं। चलिए सेव एंड नेक्स्ट पे आगे बढ़ेंगे। अब जब आगे बढ़ेंगे तो ये स्टेप फर्स्ट और फिफ्थ था, अब आप जब आगे बढ़ेंगे तो आपका नेक्स्ट स्टेप बढ़ जाएगा, ठीक है। अब आ जाता है आपके पास में अपलोड फोटोग्राफ, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं आपने। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आपकी पूरी डिटेल्स आ गई है, अपलोड हो गया है। इस चीज़ को मैं थोड़ा डिटेल में दिखा देना चाहूँगी। फोटोग्राफ अपलोड करनी है तो आपके पास में एक ऑप्शन आ जाता है क्रॉप फोटो ऑनलाइन। आप ऑनलाइन क्रॉप भी कर सकते हो, आपको एक वेबसाइट पे लेके जाएगा, वहाँ से आपकी पूरी डिटेल्स आ जाएंगी। नोट करना है कि आपका जो स्कैंड या डिजिटल इमेज है पोस्ट कार्ड साइज में हो तो पोस्ट कार्ड साइज में चेंज करने का भी ऑप्शन यहाँ पे क्रॉपिंग से आ जाता है, ठीक है। साइज क्या होना चाहिए, जेपीईजी फॉर्मेट हो और साथ में 50 केबी से 300 केबी हो, ठीक है, 50 टू 300 केबी होना चाहिए। साथ में coloured post card size photograph होनी चाहिए, five is to seven inch होना चाहिए आपका, ठीक है। और अपर हाफ बॉडी आपकी क्लियरली विजिबल होनी चाहिए, फेस, दोनों कान और दोनों कंधे विजिबल होने चाहिए, तो ये चीज़ आपकी विजिबल हो। इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, विड्थ आपका 480 पिक्सल, हाइट आपकी 672 पिक्सल, फॉर्मेट जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट, मैक्सिमम साइज 300 केबी का हो सकता है। इसी इसी फॉर्मेट में ही आप अपलोड करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखें। उसके बाद क्या क्या अपना सिग्नेचर अपलोड करना है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन और राइट थंब इंप्रेशन आपने अपलोड करना है। तो मैं आपको सिग्नेचर के लिए बता देती हूँ, यहाँ पे भी क्रॉप ऑनलाइन का ऑप्शन आ जाता है, या आप एम एस पेंट का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं रीसाइज करने के लिए। यहाँ पे भी इंस्ट्रक्शन दी हुई है, width 140 pixel, height 110 pixel, format JPG, JPG और maximum size 40 KB। Left thumb impression, ठीक है, आप इसको क्रॉप भी कर सकते हैं, यहाँ ऑनलाइन सीधा डायरेक्शन जाएगी। इंस्ट्रक्शन है 110 पिक्सल विड्थ, हाइट है 140 पिक्सल, फॉर्मेट जेपीजी और मैक्सिमम साइज 40 KB। इसको ध्यान से अपलोड कीजिएगा। राइट हैंड थंब इंप्रेशन की बात करती हूँ, राइट थंब इंप्रेशन बेसिकली उसमें इंस्ट्रक्शन है 110 पिक्सल, ये सेम है, इसी का ही सेम फॉर्मेट है लेफ्ट और राइट का। और जैसे ही आप जैसे इस पे जाओगे, क्रॉप करना है आपको ऑनलाइन या फिर फोटो एडिट करनी है, तो ये आपके पास एक वेबसाइट खुल जाएगी। आप इसके बेसिक में जाएं, क्रॉप करने का ऑप्शन आता है, रीसाइज करने का ऑप्शन आता है, ये सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे। फाइल पे जाओगे, पोस्ट कार्ड साइज में कन्वर्ट करने का ऑप्शन आता है, ब्राउज करके अपने सिस्टम से उस फोटो को क्लिक करो, वो जो भी रिक्वायरमेंट बोला है उसको चेक करो। अगर आपको रीसाइज करना है तो यहाँ पे साइज कम और बढ़ाने का ऑप्शन भी आता है। अप्लाई करोगे फ़ोन में या सिस्टम में सेव हो जाएगी, वहाँ से फिर दोबारा से अपलोड करेंगे, तो उस चीज़ का ध्यान रखें। जैसे ही आपकी फोटोग्राफ और जो भी पर्सनल डिटेल डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो गए हैं, अब आप यहाँ पे जाएंगे क्वालिफिकेशन डिटेल्स के लिए, ठीक है। आपके पास फिर से ये होम पेज खुल गया है। अब आपने क्वालिफिकेशन पे जाना है। तो सबसे पहले तो आपने अपना पोस्ट सिलेक्ट कर लिया था कि आप असिस्टेंट टीचर की पोस्ट पे जा रहे हैं, नर्सरी, ठीक है। पोस्ट कोड आपको दिया गया है 817/23। जब आप अपना क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, एडिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है यहाँ पर। जैसे आप इस पे जाएंगे तो तीन डिपार्टमेंट्स आ जाएंगे, जिन जिन डिपार्टमेंट्स के लिए जो जो पोस्ट्स अवेलेबल है वो सब आ जाएगा। उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मतलब एसेंशियल क्वालिफिकेशन आ जाएगी, और आपने तीनों ही डिपार्टमेंट सिलेक्ट करने हैं क्योंकि हर डिपार्टमेंट की अलग अलग कट ऑफ निकलती है, सो it's imperative कि आप तीनों फिल करें। अब या तो डीओई या एमडीसी और एमसीडी, तो, तो ये तीनों ही डिपार्टमेंट पे आप फिल कर देना। तीनों ही डिपार्टमेंट के लिए तीनों बारी अलग अलग क्वालिफिकेशन, सेम क्वालिफिकेशन को तीनों बार आपने फिल करना है। Assistant teacher nursery, minimum age, maximum age सब दिया हुआ है, जेंडर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ फीमेल के लिए है, यहाँ पर दोनों है। अब एसेंशियल क्वालिफिकेशन में तीनों ही क्वालिफिकेशन सेम है, बस अलग अलग तरीके से लिख दिया, सेम है कि आपके पास सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट हो, इंटरमीडिएट या फिर या इंटरमीडिएट हो या उसके इक्विवेलेंट कम से कम पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स आए हो रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, दूसरा डिप्लोमा या सर्टिफिकेट हो नर्सरी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम में, और दो साल से कम में नहीं होना चाहिए, या फिर बीएड हो नर्सरी का रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से। तीसरा आप हिंदी में पास हो जाने चाहिए सेकेंडरी लेवल तक, तो ये तीनों में आपको दिया हुआ है।
कैसे अब आप क्लिक करेंगे? सबसे पहला डिपार्टमेंट तीनों में से मैंने सिलेक्ट किया डीओई, ठीक है। डीओई में यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूंगी कि मेरी ये क्वालिफिकेशन में मैं लाई करती हूँ, अगर करती हूँ तभी डॉक्यूमेंट्स है तभी, ठीक है। अब मैं एप्लीकेबल हूँ, पोस्ट कोड तीनों के लिए सेम रहेगा। मैं यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन को ऐड करने के लिए एजुकेशनल डिटेल्स डालूंगी, ठीक है। क्वालिफिकेशन में दो ऑप्शंस आएंगे मेरे पास, मैं आगे दिखा देती हूँ। या तो ट्वेल्थ और इसके साथ में मुझे डिग्री या डिप्लोमा ऐड करना है, दो क्वालिफिकेशन डिटेल्स। ट्वेल्थ अगर मैंने सिलेक्ट किया तो स्कूल का नाम, ठीक है, उसकी परसेंटेज लिखूंगी, कौन से स्टेट में से मैंने ट्वेल्थ किया और स्टेट की ही बोर्ड या यूनिवर्सिटी मेरी आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जैसे ये सब फिल कर लिया। अब यहाँ पे मैं देखूँ कि उसी स्टेट की यूनिवर्सिटी आएगी, अगर नहीं आएगी तो मैं अदर सिलेक्ट कर सकती हूँ और सीबीएसई अगर वो मेरा बोर्ड है तो मैंने लिख दिया है। पासिंग ईयर और मंथ मेरा आ जाना चाहिए, किस मंथ और किस ईयर में मैंने पास किया था। उसके बाद इंसर्ट पे चली जाऊंगी ताकि मेरी क्वालिफिकेशन डिटेल ऐड हो जाए। ऐसे ही मैं अपनी डिग्री या डिप्लोमा की भी ऐड कर दूंगी सेम ही प्रोसीजर से, ठीक है। जब मैं ये ऐड करूंगी तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि do you want to finally save it, आपको वो सेव करना पड़ेगा तभी आप आगे बढ़ोगे ऐड करने के बाद में, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये मैंने ऐड कर दिया, कुछ और ऐड करना है तो ऐड में ऑप्शन आ रहा है, वरना यहीं पे छोड़ के आप फाइनली सेव करें, क्योंकि फिर से आपका एक डिस्क्लेमर आ गया। नेक्स्ट पे जा सकते हैं अब यहाँ पे। अब नेक्स्ट पे मैं दूसरा डिपार्टमेंट फिल करूंगी, एमसीडी मैंने फिल किया, सेम यही डिटेल्स दोबारा मुझे फिल करनी है, ठीक है। फिर आ जाता है मेरा एमसीडी, ठीक है, मेरा फिल कर दिया। उसके बाद एनडीएमसी आ गया मेरा, तो इसके लिए भी सेम ही प्रोसीजर, यही टिक करना है, क्वालिफिकेशन डिटेल ऐड करनी है। तो तीनों बार ये सेम प्रोसीजर मुझे अपनाना है, ऑटोमेटिकली सेव वो नहीं करेगा। जैसे मैं ये कर लूँगी, मेरा अब यहाँ पर जो है ना फाइनल सबमिशन के लिए प्रीव्यू आ गया है पूरा कि मैंने क्या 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 फिल कर लिया है। यहाँ मेरे डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं, यहाँ मेरा सारी रिक्वायरमेंट आ गई है, मेरा डिपार्टमेंट आ गया है, जिस जिस पोस्ट के लिए मैं अप्लाई कर रही हूँ, ये सारी चीज़ों का मेरा जो है प्रीव्यू आ गया है, एजुकेशनल डिटेल्स का प्रीव्यू आ गया है, वो चीज़ मैं देख सकती हूँ। यहाँ पे मैं अब डिक्लेरेशन दूंगी कि मैं यहाँ सर्टिफाई कर रही हूँ जो भी डिटेल्स मैंने दी है बिल्कुल ठीक है, मैं अंडरस्टैंड करती हूँ कोई भी चीज़ फॉल्स है मैं उसकी जिम्मेदार हूँ, टर्मिनेट हो सकती हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को मैं जो है दोबारा से देख लूँगी, ये सारी चीज़ें क्लियर है। अब डिक्लेरेशन पे जाएंगे तो मैं यहाँ पर जाऊँगी, मैंने सीन कर लिया, प्रीव्यू कर लिया, वेरीफाई कर लिया। अब मैं यहाँ पे ऑनलाइन और सबमिट करूँगी फाइनल डिटेल। ऑनलाइन पेमेंट के लिए यहाँ पे जैसे असिस्टेंट टीचर की पोस्ट थी, इसके लिए पेमेंट आ गया पे ऑनलाइन। अब जब मैंने पे करने गई, इस पर सिलेक्ट करूँगी, मेरी अकाउंट मतलब यहाँ पेमेंट के लिए ऑप्शन आ जाएगा, सब कुछ दिखा देगा, सौ रुपये मेरी अमाउंट है। अब यहाँ पे कहना चाह रहा है कि ई पेमेंट है तो रिफंड नहीं होगी किसी भी केस में, तो आपने ध्यान से पे करना है। अब जब आप पेमेंट के लिए जाओगे तो यहाँ तीन ऑप्शन आ जाते हैं, डेबिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग या यूपीआई, जो भी आपके लिए सूटेबल हो आप वो चूज़ कीजिए, ठीक है। पे नाउ पे जाएँ, सौ रुपये आपने पे करना है। जैसे ही आप पे करेंगे तो यहाँ आपके पास में आपका एप्लीकेशन नंबर और जिस डेट में पे किया है वो शो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि आप यहाँ पे जाएं, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसको सिलेक्ट करें, ठीक है।
अब जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पे करा तो मैंने फिर उसके बाद उसका प्रिंट आउट निकाल लिया यहाँ से। अब मुझे मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो मैं फिर से जाऊंगी apply for new application, post डालूंगी पीजीटी, ठीक है। मैंने अगर पीजीटी डाला, जैसे मतलब मतलब सिलेक्ट कर लिया मैंने, उसके बाद मेरे पास यहाँ पोस्ट आ जाएगी। फॉर एग्जांपल मैंने पीजीटी हिंदी सिलेक्ट करा, अप्लाई नाउ पे जाऊंगी। अब यहाँ पर ये देखो पीजीटी हिंदी, अब यहाँ पे मेरा ये शो हो जाएगा। इसमें मैं अब डिटेल्स को एडिट करूंगी। पीजीटी के लिए यहाँ क्वालिफिकेशन आ जाएगी कि मेरी डिग्री कैसी होनी चाहिए, मास्टर्स होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, ठीक है, वो सारी चीज़ों के ऑप्शंस दिए गए हैं। पीएचडी है तो वो भी ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए कि पहला डिपार्टमेंट था मेरा, अब यहाँ डिपार्टमेंट्स भी आ गए हैं। यहाँ देखिए, यहाँ दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ सिर्फ मेल और यहाँ सिर्फ फीमेल। तो आप जिस कैटेगरी में लाई करते हो, अगर आप फीमेल हो तो इन दो कैटेगरी में, अगर आप मेल हो तो इन दो कैटेगरी में लाई करोगे। उनके ध्यान से देख लेना, उन्हीं को ही सिलेक्ट करना है। तो अगर मैं फीमेल हूँ तो मैं इधर इन दोनों को सिलेक्ट कर लूँगी। यही दोनों डिपार्टमेंट्स में मैं फिल कर सकती हूँ। एक मेरा है एनडीएमसी और दूसरा डीओई है, तो इसमें मैं फिल करूँगी। यहाँ पे दो डिपार्टमेंट के लिए मुझे फिल करना है, तो पहला मेरा डीओई यहाँ पे आ गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ तीन ऑप्शन आ जाएंगे, या तो मेरी मास्टर डिग्री है हिंदी में या उसके इक्विवेलेंट ओरिएंटल डिग्री है प्लस बीएड है, इसको सिलेक्ट किया। या फिर पीएचडी है कंसर्न सब्जेक्ट में प्लस मास्टर डिग्री हिंदी में या उसके इक्विवेलेंट ओरिएंटल डिग्री, या फिर मास्टर डिग्री है हिंदी में या उसकी इक्विवेलेंट ओरिएंटल डिग्री है प्लस मेरी फर्स्ट डिवीजन आई हुई है हायर सेकेंडरी में, ठीक है, डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री में, मतलब तीनों में ही। तो ये चीज़ है, मैंने पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर दिया। नेक्स्ट पे गई, अब यहाँ एजुकेशनल डिटेल्स को मैं फिल करूँगी। एलिजिबिलिटी ध्यान से चेक करना, अपनी डिग्री डॉक्यूमेंट को निकाल के रखो। यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या डिग्री चाहिए, यहाँ पे देखना, ठीक है। यहाँ पे देखना ध्यान से, सबसे पहले तो मास्टर्स डिग्री मांग रहा है, दूसरा बीएड डिग्री मांग रहा है। तो ये दोनों एजुकेशनल डिटेल्स जैसे आपने उसमें फिल किया था असिस्टेंट टीचर में, वैसे ही आपने फिल करना है। नीचे एक ऑप्शन आ जाता है डिजायरेबल एक्सपीरियंस, अगर है तो तीन साल का अगर आपका एक्सपीरियंस है कॉलेज में, हायर सेकेंडरी स्कूल में या हाई स्कूल में सब्जेक्ट कंसर्न में, तो आप सिलेक्ट करेंगे। और आपका डिजायर डिजायरेबल एक्सपीरियंस है तो येस लिखिए, नो है तो नो लिख दीजिए, ठीक है। उसका आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए। तो जैसे आप ये फिल करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे फिल कर दिया, तो वैसे ही आपने जो है दोनों तीनों डिग्री के लिए फिल करना है और यही सेम प्रोसीजर वहाँ पे भी फॉलो होगा। आप एक साथ दो पोस्ट पे भी फिल कर सकते हैं। फाइनली फिर आप पेमेंट कर दीजिएगा, डॉक्यूमेंट जो फोटोग्राफ वगैरह है वो उसी का ही काउंट हो जाएगा। तो ये था हमारा पूरा डिटेल प्रोसीजर कैसे DSSSB का फॉर्म फिल करना है। इसके अलावा आपको कोई भी परेशानी या प्रॉब्लम हो तो आप लोग शेयर वेयर ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। All the very best. Comment section में बताइए should you have any more problems, ताकि एनी अदर प्रॉब्लम्स, ताकि हम उसको एक साथ एड्रेस कर सकें। मैं एक और कंबाइंड सेशन लेकर आऊँ। धन्यवाद।